हलो स्ट्वेंट्स वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल दोस्तों जैसा कि आपने थम्मनेल में अल्रेडी देखा होगा तो इस वीडियो में हम आपके सामने मैत्स के क्वांटेटिव अप्टिटूड जो होता है उसके कुछ दस कुछ लेके आये हैं और इस दस कुछन में म आप जो है वो कर पाएंगे मतलब और अच्छे से एक्जाम के दौरान भी आप स्कोर कर पाएंगे तो ऐसा नहीं है जिनके छो पाँच आ रहे हैं वो नहीं कर पाएंगे मैं यह नहीं कहूंगा तो कभी-कभी होता है कि उनकी भी गरबरी हो जाती है लेकिन अभी तो आप में नहीं है तो आप अराम से हम जो दस कुछन आपको यहां बताएंगे मैं आपको समझा दूंगा और आपको उसे सॉल्व करने हैं तो हम चले सुरू करते हैं इसके एंसर जो है वो वीडियो के लाश्ट में मैं बताऊंगा तो आप जैदा होस्यारी मत करिएगा और पहले करी वीडियो दूसे बाद एंसर दीए प्रण देख लेटे और फिर आप सॉल्व कर इन बाठते हैं तो उसका कोई फाइदा नहीं है तो आप पहले सॉल्व करिए सारे कुछिंस और सारे साथ एंसर देखिए कि हां मेरा आया की नहीं आया जो नहीं सॉल्व होते हैं उन्हे इसमें बूछा गया 25 बटा 2 का X परसेंट अगर 150 है तो X का मान ग्याद कीजिए और options आपके पास 4 है 1,1200, 1,1400, 1,500 तो ये percentage का एक question हो गया आसान question है आप मुझे उम्मीद है कि आप लोगों में से 90 से 95% इसे तो जड़ों सॉल्फ कर लेंगे आसान question है इसका लेवल लीजी मैं कहूंगा दूसा question है person sells 400 mangos at the cost price of 320 mangos percentage of losses इसमें बोला गया है कि 400 आम जो है एक व्यक्ति 320 आमों की लागत मुल्ले पे 400 आम बेचता है उसका हानी प्रतिसात कितना है तो आपने 320 आम जो है यह मैंने ही अभी बताऊंगा answer slash में बताऊंगा और आप इसे solve करिये options है 10 15 20 25 यह भी आसान question आप क्या सकते हैं अगला question है on selling an article for rupees 105 a trader losses loses 9% to gain 30% you sell the article at एक वस्तु को 105 रुपे में बेचने पर एक व्यापारी को 9% की हानी होती है ठीक है और आप से पूछा गया कि 30% का लाभ प्राप्त करने के लिए इस वस्तु को वह किस मुल्ले पे बेचे कि उसे 30% का लाभ हो जाए तो यह question आप कह सक इसमें भी हैं 126 144 150 149 तो एक बात मैं साफ कर दूं कि ऐसा नहीं है कि मैं question क्या अगले questions की और बढ़ते जा रहा हूं तो आपका time खतम होते आ रहा है आप उसे वीडियो को पहुझ करिए यहां पे और उसके बाद पहले solve करिए और फिर अगला question देखिए फिर solve करिए फिर करिए ऐसे करिए ऐसा नहीं है कि हम आगे बार रहे हैं तो आपका भी time खतम हो जा रहा है बिलकुल ऐसा नहीं है अराम से solve करिए और सही solve करिए तो वह अच्छा होगा और यह question मैं बताना चाहूंगा कि average level इसे क्या सकते हैं तो यह भी आसानी question था profit loss का लिए फिर भी average आप फिर जो price आए उस पर 20% फिर 25% तो कितना जो है दाम कम हो जाएगा एक वस्तु के मुले पर 10% 20% पर से तीन क्रमागत छूट से वस्तु का मुले कुल कितना परतिसत कम होगा तो कितने परतिसत कम होगा यह निकालना है 46, 45, 45, 55 options है और आपको इसमें solve करने है तो शुरू हो कि अगला question जो हम देख रहे हैं a man buys a cycle for rupees 1400 and sells it at a loss of 15% what is the selling price of the cycle में पूछा गया है कि एक आदमी जो है वो 1400 रुपे में एक cycle खडीता है और इसे 15% की हानी पर बेज देता है cycle की बिकटी मूले क्या है तो जो selling price हो पूछा गया है काफी आसान question मैं कहूंगा और पिछला question जो ह है उसके लिए मैं average बताना चाहूंगा कि average level का है और यह question तो काफी आसान है easy level का है solve करिए 122 1190 1160 और एक options है अगला question है if r sin theta equal 1 और r cos theta equal to root 3 then the value of root 3 10 theta plus 1 यदि r sin theta का value 1 है r cos theta का root 3 तो root 3 10 theta plus 1 का value बताना है 4 options है root 3 1 by root 3 1 और 2 तो पहुझ करके आप इसे solve कर सकते हैं तो आसान ही question था जिने 10 का formula आता होगा वो solve कर सकते हैं एक question है if 10 2 theta 10 3 theta is equal to 1 दोनों का जो product है वो 1 है तो value of theta आपको बतानी है यदि 10 2 theta 10 3 theta की value जो है multiply करने पर एक आती है और एक बात बता दूं कि यहाँ theta theta जो है वो 0 से 90 के बीच में है तो theta का आपको मान बताना है तो आप यह option देख सकते हैं कि 22 and half degree यह 221 बटा दो नहीं है यह आप धियान रखिएगा 22 and half मतलब 45 का आधा है और 18 degree 24 degree 30 दिए यह चा स्कॉर्वाइटा हाँ तो एक देख फिफिश्टी दिए पूछा गए आप से तो यह जिनको ड्रीनोमेट्री के बेसी फॉर्मिला जो एकदम यह जिनको आते होंगे तो वह सोल्ट कर लेंगे और काफी आसानी से कर लेंगे कुछ नहीं एस स्कुष्टन में और इसका यह ज फिर है टू होल टू बाइट्री और वन बाइट टू वन बाइटू अगले क्वेशन की और बढ़े नौवे क्वेशन की और इसकी अंतर त्रिज्या कम आप कितना ही आप से पुछा गया है और चार ऑप्सन्स है पांच दस बीस पंदर तो इसका लेबल में आभरेज कहूंग और सौल हो सकता है इसका एक ही फॉर्मूला अगर वह आपको आता है तो आप सौल कर सकते हैं नहीं तो फिर डेरिवेसन करना पर हैं और काफी समय लग जाएगा तो जिने फॉर्मुला याज है वो तो देखते ही सौल पर लिए होईंगे अगला एक क्वेशन जो में आपको बता दी है अब बात आती है सारे जो एंसर्स में अभी आपको दिखा देना वाला हूंग लेकिन आप पहले सारे क्वेशन कर लिजेगा अब स пров आपको ठीजर्स में सामें साल्व कर लिया है और उसके बाद आप एंसर से मैच कर सकते हैं चलिए एंसर्स क्यों बरते हैं उमीदैं कि आपने सॉल्फ कर ली होएंगी जितने आप से हो सके तो आप यहां एंसर्स क्रादिए है सारे क्वेशन के एंसर्स दिए हुय ह तो यह options आपको जो जो option सही है वो सब आपको यहां बता दिये गए हैं तो अब आप अपना चेक कर सकते हैं कि आपको कितना marks आया है 10 और 10 में से कितना आया है तो x out of 10 और x का value जो हमें आपको बताएंगे comment section में कि आपको कितने marks आएं यहां पर और आपने कितना score किया तो जिन्होंने 7 या फिर 6-7 के round score किया तो उनका ठीक है और जिनका पांच चार आ रहा है उन्हें थोड़ी और मेहनत करने की जोट है और फिर 7 से जो एवफ है उनका बिल्कुल अच्छा है और वह आगे मतलब ऐसे ही practice करते है तो और अच्छा होता जाएगा तो यहां पर हमने दस कुछन आपको बताएं और आपने जितने भी स्कोर किये हुए मैंने आपको समझाई दिया तो आप बस आपको एंसर करने थे और उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा और ऐसे हम कुछ कुछ वीडियो अपलो नहीं किया है और वीडियो पसंद आयो तो प्लीज नीचे एक लाइक करें और कमेंट सेक्शन में आप अपने प्रिद्ग्रिया दे सकते हैं और अपना स्कोर जो है मार्क्स कितने आए वो बता सकते हैं तक हमें भी पता लग सकी कि आपका जो स्कोर है वो कितना है और कोई अगले वीडियो में खुछ नहीं चालेंजर साथ अपडेट को साथ और इंफॉर्मेशन साथ थैंक्यू